Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए एक ऐसे हिडन स्टॉक की यहाँ पे बात करने वाले हैं जिसके बारे में ऑलरेडी हम कई बार बात कर चुके हैं। लेकिन क्या स्टॉक ने रफ्तार पकड़ ली है? अगर पकड़ ली है तो रिस्क कितना है? रफ्तार इन द सेंस मोमेंटम में क्या स्टॉक आ चुका है? क्या टारगेट 2000 प्लस का अचीव कर पाएगा ये छुपा हुआ स्टॉक? अगर आप देखो अर्निंग पर शेयर बहुत ही जबरदस्त, जिसकी वजह से पीई रेशियो भी हो जाता है और भी जबरदस्त। तो चलिए समझते हैं डिटेल में। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप Join Button पर क्लिक करके। और प्राइस एक्शन की ये वीडियोज बहुत इंपॉर्टेंट है सीखने के लिए, समझने के लिए। अगर आप इनको तसल्ली से देखो, ध्यान से देखो तो बहुत कुछ आपको मिलेगा सीखने। और ये बेसिक्स हैं। देखिए, आप लाखों रुपए का कोर्स कर लो या हजारों रुपए का कोई भी कोर्स कर लो, एट द एंड जो एक्चुअल प्रैक्टिस करनी है ना, वो आपको करनी है। इसीलिए आप इन वीडियोज को देखिए, उन हजारों लाखों रुपए के कोर्सेज के चक्कर में ना जाइए। और साथ के साथ मैं यही कहूंगा कि प्रैक्टिस कीजिए। जितनी प्रैक्टिस करोगे, जितना एक्सपीरियंस होगा ऑब्जर्वेशन का, उतना ही बढ़िया है। रिस्क मैनेजमेंट को हमेशा फोकस में रखना है। और आज हम बात करने वाले हैं विंध्या टेलीलिंक्स लिमिटेड। आज से ठीक 15 से 20 दिन का टाइम हो चुका है। लास्ट वीडियो इसके बारे में हमने क्रिएट किया था। अभी का प्राइस 1300 के लेवल पे इसका है। 1500 करोड़ का market capitalisation, earning per share 233 का, जिसकी वजह से पी रेशियो बहुत ही अट्रैक्टिव आपको लगा होगा। अंडर वैल्यूड ये स्टॉक है, प्रॉफिट ग्रोथ बढ़िया। विंध्या टेलीलिंक्स की अगर बात की जाए तो क्या काम करता है जी? ये केबल्स का काम करता है, telecommunication cable, wires and cable, FRP rods, glass rovings, ये इसका मेजर काम है। अगर देखा जाए ईपीसी यानी कि engineering, procurement and construction business भी अच्छा खासा रेवेन्यू जनरेट करता है। लेकिन ये स्टॉक की अगर मैं बात करूं तो इससे पहले जब हम आपके लिए स्टॉक लेके आए थे, ये देखिए जरा, अक्टूबर 5 को विंध्या टेलीलिंक्स का ये स्टॉक जब 1200 का प्राइस था, वॉल्यूम यानी कि प्राइस एक्शन के बेस पे ये स्टॉक आपके सामने आया था। उससे पहले अगर वीडियो देखोगे, फरवरी 20 को जब ये 800 का प्राइस था, तब इस करेक्शन के रिजोल्यूशन के बेसिस पे इसका वीडियो आपके सामने आया था। रिसेंट वीडियो अगर मैं बात करूं तो हमारी फिफ्टींथ जनवरी वाला वीडियो, अभी जो पिछले महीने का वीडियो है, अगर आप इसको देखोगे तो बहुत कुछ आपको सीखने को मिलेगा, क्योंकि जो प्राइस की करेक्शन का एंटिसिपेशन था, प्राइस ने बिल्कुल वहीं तक करेक्ट किया और अब बहुत इंपॉर्टेंट मूव स्टार्ट हो चुका है। अब आपको यार कौन से एंटीसिपेशन की बात हो रही है जी? यह ये देखिए, देखिए प्राइस की जब भी बात होती है हम बात करते हैं लिक्विडिटी की, हम बात करते हैं इंबैलेंसेस की। बहुत इंपॉर्टेंट ये चीजें हैं। ये चीजें इंपॉर्टेंट क्यों हैं, क्यों लिक्विडिटी इंपॉर्टेंट है, प्राइस मूव क्यों करता है और कहां से कहां तक करता है, किस लिए ये इंपॉर्टेंट है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है अंडरस्टैंड करने के लिए और एग्जीक्यूट करने के लिए। अब जैसे कि फरवरी के महीने में वीडियो जो क्रिएट किया गया था पिछले साल, ये, ये लेवल का प्राइसिंग था। इस लेवल के प्राइसिंग पे लो वॉल्यूम की करेक्शन चल रही थी, एंटिसिपेशन था कि एक बड़ी रैली देगा और ये बड़ी रैली इसने दी। उसके बाद आप देख सकते हो बड़े वॉल्यूम के सम-, बड़ी कैंडल छोटे वॉल्यूम के साथ और काइंड ऑफ ये करेक्शन देखने को मिला। पिछला महीना बहुत इंपॉर्टेंट था क्योंकि बड़ा वॉल्यूम यहाँ पे देखने को मिला है और एक बड़ा यहाँ पे स्प्रेड भी देखने को मिला है, जिसकी वजह से ये स्टॉक फिर से अट्रैक्टिव एरिया में प्रवेश कर गया। जैसा कि अक्टूबर में जो वीडियो आया था वो इन लेवल की प्राइसिंग पे था और आगे की जो राह है वो बताई गई थी, बुलिश क्रॉस ये करेक्शन। अब धीरे धीरे करके उस राह पे ये चलता हुआ, क्या टारगेट दो हज़ार, 2000 कौन सा एरिया है? तो ये लिक्विडिटी का एरिया, यानी कि ऑल टाइम हाई का इसका ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट। तो यहां तक पहुंचते पहुंचते जो सफर है वो 700 पॉइंट की दूरी अभी भी है। क्या ये 700 पॉइंट एक ही साथ क्लियर हो जाएगा? अगर नहीं तो छोटे टाइम फ्रेम की करेक्शंस आपको देंगी अपॉर्चुनिटीज, अलग-अलग तरीके की अपॉर्चुनिटीज। तो चलिए देखते हैं, समझते हैं इसको आरएसआई एमएसीडी लेवल पे। एमएसीडी की करेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होती है। जब किसी भी टाइम फ्रेम पे एमएसीडी सेंट्रल लाइन से ऊपर आने के बाद की जो पहली करेक्शन आती है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। इसीलिए हमेशा ध्यान दें, ये एमएसीडी को हम मोमेंटम के लिए यूज करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट ये हो जाता है। अब मैं आपको मंथली का छोटा टाइम फ्रेम यानी कि वीकली के ऊपर लेके चलूंगा। नाउ बहुत ध्यान से समझें, क्योंकि जब हम जनवरी सीरीज में आपके लिए वीडियो लेके आए थे, कहां पर हम थे, किस इंबैलेंस की बात कर रहे थे, किस लिक्विडिटी की बात कर रहे थे। अगर आप तसल्ली से ध्यान दो, ये जो प्राइस ड्रॉप हुआ है 1500 के लेवल से 950 तक के लेवल पे, इस पूरे पूरे प्राइस ड्रॉप में कोई वॉल्यूम नहीं था। इस पूरे प्राइस ड्रॉप में जब कोई वॉल्यूम नहीं था तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब प्राइस गिरा नहीं, गिराया गया है, ताकि जो इंबैलेंस क्रिएट हुआ है इस प्राइस राइज की वजह से उसको यहां पे बैलेंस किया जाए। If there is an imbalance, एक, एक नेचर का लॉ आपको पता होगा, भाई इंबैलेंस है तो वहां पे बैलेंस किया जाएगा और वही प्राइस में भी चीजें फॉलो होती हैं। और वो इंबैलेंस यहां पे रिमूव किया गया। आप कहोगे ये तो double bottom kind of scenario बन गया। जब इस तरीके का कोई double bottom kind of scenario आपके सामने बनता है तो अगला मूव आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। यानी कि जो अगर मैं यहां पे क्लियरली लाइन चार्ट लगा दूं तो आप देखिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट चीजें जो आपके सामने यहाँ पे सीखने को आपको मिलेंगी। देखिए लाइन चार्ट के माध्यम से आप देखोगे कि ये डबल बॉटम नहीं बल्कि एक लोअर लो है। लोअर लो के साथ रिसेंटली इसने क्या बनाया, एक हायर हाई और उसके बाद एक हायर लो। तो आप समझ गए होंगे कि क्यों ये स्टॉक आज फिर से रडार में आया है। जरा ध्यान से देखिए, जरा ध्यान से समझिए, ये उसी तरीके की सिचुएशन जो अभी आपको मंथली में देखने को मिल रही है वो वीकली पे फरवरी 2021 के टाइम फ्रेम पे देखने को मिली थी। अब मैं लाइन चार्ट हटा के फिर से कैंडल चार्ट लगाऊंगा और अब आप देखिए, अब आप कहोगे यार ये जो पॉइंट था लाइन चार्ट में ऊपर क्यों था, क्योंकि लाइन चार्ट की जब कैलकुलेशन होती है वो क्लोजिंग प्राइस के ऊपर होती है, तो इस तरीके की शैडोज को वो रिमूव कर देता है, इस तरीके की नॉइजेस को वो रिमूव कर देता है। बट अभी की सिचुएशन आप देखिए कितनी इंपॉर्टेंट बनी हुई है। बड़ा volume, correction with negligible volume और फिर से वॉल्यूम हो गया स्टार्ट। तो क्या टारगेट अचीव हो पाएगा 2000 का? क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट लिक्विडिटी एरिया जो है वो वही है, इसीलिए Vindhya Telelinks पे नजरें रहेंगी आने वाले टाइम के लिए। अब again a very important aspect, जब भी हम प्राइस एक्शन की बात करते हैं तो 200 SMA के रोल की बात करते हैं कि प्राइस जब 200 SMA से नीचे है तो क्या करेगा, रेजिस्टेंस का काम। लेकिन प्राइस एक बार क्रॉस कर गया तो it is will again act as resist, not resistance but support, and you can just see what is happening in this chart, support, और उसके बाद अब हो रही है रैली स्टार्ट। तो क्या रिस्क, अब रिस्क की बात करते हैं। अगर मैं इस स्टॉक को अभी 1300 के लेवल पे खरीदता हूं तो मैं इतना डीप स्टॉप लॉस पे नहीं जाऊंगा, बल्कि ये मेरा इमीडिएट रिस्क लेवल रहेगा 1120 के अराउंड का। अब आपको यार कैसी बात कर रहे हो, अगेन अगेन आप एक और इंपॉर्टेंट पार्ट, अब आप देख सकते हो यहाँ पे जब ये इंबैलेंसेस दो वीक में इस तरीके से आए और उसके बाद ये इंबैलेंस रिमूव किया गया, and you can just see where the balance happened, ये पार्ट और ये पार्ट। अगर आप ये लाइन ड्रॉ करोगे तो एग्जैक्टली वही एरिया होगा ये बैलेंस बनाने का। समझ इस पार्ट को, ये देखिए आपको यार वाह क्या बात है, कितनी अच्छी सिचुएशन है। Now we will go to the RSI thing, you can go to the MACD thing, a positive momentum part. छोटे टाइम फ्रेम पे चलते हैं जो कि डेली का टाइम फ्रेम है, इसको समझने की कोशिश करेंगे। एंड जब आप इसको समझोगे तो आपको लगेगा हाँ जो हम इम्बैलेंस की बात कर रहे थे, तो अब आप तसल्ली से ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना। ये देखिए ये विक का फॉर्मेशन और यहीं से लाइन को ड्रॉ करके लेके आते हैं इस एरिया पे। आप देखिए बिल्कुल वही जोन जिसकी एक्सपेक्टेशन थी, और 200 SMA का ये डेली का time frame. Again the same thing, concepts are same, we are just using those concepts in similar different time frame. Intraday के लिए वही चीज एक मिनट पांच मिनट में यूज करते हैं, और ये सेम सिचुएशन जब कैश पोजिशनल की बात आती है, कैश स्विंग्स की बात आती है, we use them in the same, यानी कि higher time frame, monthly, weekly, daily. अब आप देखो करेक्शन रिजॉल्व, रैली स्टार्टेड, और जो 15 जनवरी के आसपास आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था वहां पे यही एक्सपेक्टेशन थी, यही इम्बैलेंसेस के जोन को हम बात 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 कर रहे थे, फोकस कर रहे थे कि प्राइस इन एरियाज में रीच करने की कोशिश करेगा। तो अभी हमने बात करी Vindhya Telelinks की, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये वीडियो मैं कहूंगा लर्निंग पर्सपेक्टिव से, और वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, और साथ के साथ DEMAT account के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी आपको लिंक दिया हुआ है, वहां पे जाके आप DEMAT account भी ओपन कर सकते हैं। Thank you, thank you for watching the video.